हेलो फ्रेंज आज मैं आपको 2013 की एक रियल लाइफ स्टोरी पर बेस्ट वे बैक होम ये मूवे एक्स्प्राइब करने वाला हूँ इस मूवे में एक मदर एक अलग कंट्री में अरेस्ट हो जाती है इसें जो क्राइम क्या होता है ये जाने अंजाने में इससे हो जाता है अब ये फैमिली क्या करेंगे अब हम इस मूवे में देखेंगे तो चलिए ये शुरू करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और यून हमें पैरिस एरपोर्ट पर दीखती है एरपोर्ट की जो एतरीट हुथी है इसको इसपे शक हो जाता है और यहाँ अरेस्ट हो जाती है अब इसकी बैक स्टोरी हम देखेंगे हमें हमारे दो मेन क्यारेक्टर दिखते हैं यून और जॉंग यून वाइफ है और जॉंग उसका हस्बंड है ये दोनों एक car repairing shop चलाते हैं यून भी आज गाड़ी को कुछ साफ कर रही होती है तो भी एक spider उसे दिखता है उसका husband उसे बुलाता है तो इस spider मर जाता है आज उसके husband के बहुत सारे friends आने वाले होते है ये कहती ही कि मैंने आज spider को मार दिया है ये अब शुगों ने आज उन्हें आने से मना कर दो husband केता है कि इसा कुछ भी नहीं होता मेरे जो friends है ये मेरे family की तरह है ये कभी भी आजा सकते है कोई हमें problem ने आएगा ये इनकी conversation चल रही होती है तो भी मुंदो आ जाता है मुंदो वही friends में से एक है जो इन से मिलने आले वाला था मुंदो बहुत दिनों से गार था वो कहा था क्या कर रहा था किसी को कुछ भी पता नहीं है रात में जब ये डिनर कर रहे होते तो और दो friend आते इन friends में से एक business man होता है एक computer की shop चलाता है और एक मुंदो होता है एक दूसरे से अपना हाल चाल पूछते मुंदों को पूछने पर कि वो क्या करता है एक story make up कर देता है इसने sona find किया है और पिछले तीन सानों से वो यही था जो business friend friend होता है उसे जब पूछा जाता है तो कहता है यॉन और जॉंग इन दोनों मझे बहुत हेल्प के है मेरे business को लेकर इन्हें जैसे मैं stand हो चुका हूँ और तीसरा जो friend है एक computer center चलाता है इस रात इन सब friend की reunion हो जाती है नेक्स दिन जैसे एक family के morning routine होती है वे इसे इनकी routine चलती है यॉन अपने बेटी के health बना दिये और अब वो school जाने वाले होती है जब जॉंग और डॉटर ये दोनों घर से बाहर चले जाते है और यॉन अकेले होती है तब ही business man friend वहाता है ये यॉंग से खाना मांगता है और कहता है कि बहुत दिन हो चुके है मैं तुमारे हाथ का खाना है नहीं खाया था इसलिए मुझे याद आ गई और मैं आ गया यॉन भी उससे जादा कुछ नहीं पुछती रात में पुलिस को इसी business man friend की body मिलती है इसने suicide कर ली होती है इस पर बहुत जादा debt हो जाती है और ये सहन नहीं कर पाता इसके बाद जॉन और यॉन को बैंक में बुला जाता है बैंक वाले उससे कहते हैं कि तुम पर 200,000 डॉलर्स का लोन है एक्च्वल में जो business man friend था इसने लोन लिया था जॉन ने इसके लिए sign की थी अभी भी लोन बहुत है तो एक छोटे से घर में जाकर rent पे उन्हें रहना पड़ता है इनकी financial situation बहुत ही खरा होती है तो इनके friend मुंदो के पास वाते है इसने कहा था इसे goldmine मिली है तो इसके पास पैसे होंगे ऐसा होने लगता है जब इन मुंदो के पास आता है तो मुंदो कहता है कि उन्हें बहुत सारे पैसे दे सकता हो $4,000 सिर्फ तीन दिनों के काम के लिए यह हो उन्हें deal दे रहा होता है यह काम जब उन्हें समझाता है तो यह होता है एक airport पर जाना है और अपने luggage में बहुत सारा सामार रगना है उन्हें कहता है कि एक stone से जो तुमें import करके लाने है बस तीन दिनों में तुम वापस आ जाओगे और $4,000 तुमारे हो जाएंगे यह उन्हें को यह बहुत ही suspicious लगता है जोंग कहता है कि इस बाद सोच कर में तुमें बताऊंगा जब रात होती है तो मुंदों से जोंग बात कर रहा होता है यून से कह रहे हुती है कि एक काम तुमें नहीं करना चाहिए पर जोंग उसकी मानने नहीं वाला होता बहुत ज़्यादा loan उस पर होता है और एक ऐसे pay करेगा ये बहुत बड़ा problem होता है जब ये बात कर रहे होते हैं तब John को पता चलता है कि इस काम के लिए सिर्फ ladies लगने वाली है John ये काम नहीं कर सकता तो ये बहुत जादा disappointed हो जाता है अब जिस नए घर में वो पहुच चुके है तो इसकी जो landlord है ये उन्हें अब डाट रहे होती है बहुत दिनों से इन्होंने रेंड भी नहीं दिया होता अब दो-तिन दिन गुजर जाते हैं John घर पर ही नहीं आता Continually वो काम कर रहाता है यानि कि बहुत सारे पैसे वो ला सके डॉक्टर यून से पुछती है कि फादर का है पर इसके पास जादा कुछ answers नहीं होते अब यून को महसूस होता है कितनी बड़ी प्रॉलम उन्हें आ चुकी है फिर वो मुंदो को कॉल लगाती है वो कहती है कि इस काम के लिए मैं रेडी हूँ अपने बेडी को वो बाजार में लेकर जाती है घर आते वक एक टॉय के शॉप में डॉटर रुखती है इसे एक बड़ी सी डॉल चाहिए होती है पर यून के पास इतने पैसे नहीं होते है तो एक छोटी सी डॉल उसे ले लेती है डॉटर को कोल लग रहा होता है तो अपने कंदे पर यून उसे बिठा लेती है उसे कहती कि थोड़ी दिन तक मैं यहाँ से बाहर जाने वाली हूँ तुम्हें अच्छे से रहना है सब इंस्ट्रक्शन उसे देगर वो चली जाती है जॉट जब घर पर आता है उसे फ्रीज के उपर नोट मिलती है यह थोड़ी दिनों के लिए बाहर जा रही हूँ अगर वो पकड़ी गई तो कस्टम वालों को पैसे दे देना पर यह यहाँ काम नहीं करता यह उसने जुट बोला था उसे अब जेल में डाल दिया जाता है मुन्दों की जे गर्ट्रेंट होती है यह भी पकड़ी जाती है इसे भी जेल में डाल दिया जाता है अब John को इस सब incident के बारे में पता चल चुका है यह पुलिस के पास आता है उन्हें कहता है कि उसे पता ही नहीं था उसे लगा था कि यह स्टोन से अगर उसे पता होता कि यह कोकेन है तो यह कभी भी नहीं करती पुलिस के थी कि हमें सिर्फ मुंदो को पकड़ना है अगर वो पकड़ा गया और उसने टेस्टिमोनी दे दी तो मारी वाइफ फ्री हो जाएगी कोई प्रावलम ने आएगा जाते जाते वो जॉन्ह को अपनी पी करने के लिए बोलते है इस पर भी पुलिस को शक होता है यह भी अपनी वाइफ को एक काम करवा सकता है इसलिए इसको भी पी सैंपल और हैर सैंपल देना पड़ता है डॉटर अपनी मदर उसे देखने रही तो उसे बहुत ही परिशान करती है जॉन्ह उस पर चिर जाता है उसे बहुत बुरा लगता है मुंदू की जी गर्फरंड जो पकड़ी जा चुकी होती है वो एस असस्टिक्ट होती है इसके पास कोकेन नहीं होता तो जो छोड़ दिया जाता है कॉरियन एमबेसी से आई हुई एक लेड़ी वा होती है यून उसे पूछती है कि ये क्या हो रहा है उसे अपने हस्बन को कॉल करना है ये भी उसे बताती है ये बहुत इस्टिक्ट होती है और कहती है ये फ्रेंच एमबेसी के काम करती हो तुम जब प्रिजन में पहुँच जाओगी तब लेडर लिखना जो अंग पुलिस के पास आया हुआ होता है और कोरियन एमबेसी को ये सब इनफर्म किया जाता है पुलिस ओफिसरों से खेता है थोड़े दिनों बाद तुम एमबेसी को कॉल करना ये जो सब मैटर है इसे वो देख लेंगे अब हमें कोरियन एमबेसी का ओफिस दिखाए जाता है यहाँ पर ये जो सब मैटर हुआ है एक बोस को एक इमपलॉई समझा रहा होता है बोस उसे खेता है कि ये जो सब हुआ है ये हमारी लिए डिस्ग्रेस है इस पर वो जादा ध्यान नहीं देने वाले होते ये जो इमपलॉई होता है इसका नाम देईउन होता है अब हमें दिखता है कि देईउन पैरिस में आ चुका है और यून से वो मिलता है उसे कुछ पेपर साइन करने के लिए बोलता है डूद बरश वगरा कुछ सामन उसे देगर जाता है यून कहती है कि मुझे मेरे हस्बन से बात करनी है यून कहता है कि फ्रेंच लॉप बहुत ही कड़क है तुम में हस्बन से बात नहीं कर पाओगी जब तुम प्रिजन में जाओगी तब ही तुम लेटर लिख पाओगी ये बहुत येडगड़ा रहे होती है तो प्रिजन गार्ड को इस पर दया आ जाती है इसे कॉल करने के लिए वो पर्मिशन दे देता है जब ये कॉल लगाती है तो जॉँग बीजी होता है इंगी बीटी कार में होती है और ये रस्ते के एक साइट पर होता है ये भागते भागते वहाँ जाता है पर यून का टाइम खतम हो जाता है वो अपने डॉटर से बात नहीं कर बाती है नेज़ दिन मुन्दो के गल्डफरेंड कोरिया में आ जाती है वो पुलिस स्टेशन में होती है तो जौंग भी वहाता है उससे बुछता है कि तुम कैसे आगे और कैसे यून वहाँ है वो बहुत ही उस पर चिट गयाता है पुलिस ओफिसर कहता है कि इंवेस्टेशन चल रही है तुम इसमें जादा इंटरफेर मत करो यून जादा ही आवाज उठाता है तो ऑगेता है कि तुमने एक गुनेगार से शादी की थी इसमें हमारा कोई दोश नहीं है तुम किसी को भी बलेम नहीं कर सकते उससे बाहा से जाने के लिए बोलता है तो मुंदो की गल्फरेंड भी आती है मुंदो के गल्फरंड से कहती है तैवान नाम का एक आदमी था यह मुंदो का बहुत अच्छा फ्रेंड था अगर तुम इसे ढूंड लो मुंदो को भी तुम ढूंड सकते हो अब थोड़े दिन हो जाते है तो जॉंग कोरिन एमबसी को कॉल लगाता है यहाँ पर दे यॉंग उसे बात कराता है दे यॉंग इसे कहता है कि यह जो क्राइब हुआ है इसकी हेरिंग होने में चार मंद लगेंगे यॉंग उसे भुचता है कि तब तक के लिए मैं क्या कर सकता हो दे यॉंग उसे कहता है कि अच्छा सा एक लॉयर ढूंड लो यह जो officer है, इसको इसमें involve नहीं होना, इसलिए इसको यह मना कर देता है, जब घर पर आता है, तो उसका पुरा सावन रस्ते पर होता है, यह rain पे नहीं कर पा रहा, इसी वज़े से होता है, हमें रिखता है, कि यून उससे later लिख रही है, इसमें उससे पुछती है, अब तो बहुत ज़्यादा थंडी होगी, उसकी daughter का खयाल रखने के लिए उससे बोलता है, उससे cold हुआ है यह उससे पुछती है, इससे कहती है कि comfortable है, इसके लिए worry करने के कोई भी ज़रूत नहीं है, यून prison में होती है, तब एक guard आती है, उससे कहती है कि तुमारा transfer हो रहा है, य उसे transfer कर दिया जाता है, यह चल बहुत ही strict होती है, यहाँ के guards जो होती है, यह बहुत ही जालिम होती है, यून को इनकी भाष्य समझ में आती है, तो communication का बहुत ज़्यादा problem इसे होता है, जब रात होती है, तो उसके पास guards आती है, इससे कुछ गोलिया देती है, इसे लेनी होती है, पर यह लेनी रही होती है, इसे फिर ये मारते हैं और जबरदस्ती यूसे लेनी पड़ती है, नेक्स निवे में दिखता है, यह जो यूंग है, यह मूंदो के office में आ चुका है, अगर हो मूंदो को ढोंड लेगा, तो यून की सजा कम हो सकती है, उसे सजा भी नही बोस को बहुत पूरा लगता है कि ये भी उनके जैसा ही है ये जो गैंग्स्टर बहुत है इसके पेसे लेकर मुन्दो भाग चुका था है जहांग से कहते हैं को तुम्हें भी ढंना है और मुझे भी ढंना है हम दोना एकसाथ काम कर सकते हैं पर यह गैंगसर उसकी इंसल्ट करकर उसे घर वेश्थ देता है Is पर बहुत सारा लोन अभी है तो उसे बहुत जादा काम करना पड़ता है उसके डॉटर का खयाल अच्छे से नहीं रख पाएगा तो डॉटर की जो एंड होती है वह चोड़कर उसे चला जाता है यून को जेल में बहुत ही तकलिफ होती है यह जो खाना खा रही होती है यह द जाए होता है कि मुंदो कहा है यह बहुत सारी जगा कॉल लगाता है और तैवांग और मुंदो इन दोनों का पता रूणता है एक वाच की शौप में एक कॉल लगती है मुंदो जहा है यह इन्हें पता है जो फिर इस शौप में जाता है शौप में जाने के बाद मुंदो क ये नाम के जो घड़िया होती है ये उससी दिखाई जाती है इस शौप के बीचे मुंदो का सब ऑपरेशन चलता है और मुंदो को मिलने का ये कीवर्ड होता है जोंग को इन वाचेस मैंसे एक वाच चूस करना पड़ेगा और जो दुकान दारे इससे पता चल जाएगा कि क्या काम मुंदो के पास इसका है जोंग को ये समझ में ने आता तो वहाँ से चला जाता है पुलिस इस पर बिलिव नहीं करती जो इंस्पेक्टर होता है वो कहता है ये सब तुम कहानिया मना रहे हो इससे अंडरगराउन ओपरेशन वेगरा ऐसा कुछ भी नहीं होता अपने कलिक को ये सब बताता है और ये कुछ ढोडने पाता नेकसीन में यून की जेला में दिखाई गई है इस जेल में एक अमेरिकन होती है ये यून की सेल में होती है जो दूसरे गई दी होती है इससे इसकी जादा कुछ जम दी नहीं इन दोनों में बहुत बड़ी लड़ा ही हो जाती है इसमें यून को भी ब पता है कि तुम कैसे महसूस कर रही हो, पर तुम्हें रोना नहीं है, अजो तुम्हारी मदर को पता चला कि तुम रो रही हो, तो उससे बहुत ही बुरा लगेगा, यह अमेरिकान फिर इसे हग करती है, और यहां रोने लग जाती है, यह अच्छी best friend अब यहां से हो जाती है, जौंग जो होता है, तैवां की साथ जो incident हुआ है, यह सब वो गैंग्स्टर को बता देता है, गैंग्स्टर बहुत ही resourceful होता है, उसे पता होता है कि कैसे इसका पता निकालना है, अपने आदमियों को वो काम पर लगा देता है, जौंग को उसके बुरा निक homeowner थी, उसने जौंग बुलाया होता है, अब वो वहां नहीं रह रह रहा, तो यौंग के जो letters है, वो वही जाते है, यह letters जौंग को मिल जाते है, अब जो letter में का address है, यह अलग है, जौंग जो होता है, यह computer center चलाने वाला जो friend है, इसकी computer center में आप रह रह रहा होता है, अपने friend को कहता ह यह जो लोकेशन है प्लीज इसका पता करो जोंग फिर यह लेटर पड़ता है इस लेटर में यूंग कहती है कि मैं पैरिस में थी वो बहुत ही कोल था और अब मैं ट्रॉपिकल आईलर्ड में आ चुकी हूँ यहाँ बहुत ही गर्मी होती है मेरे पास जादा पैसे नहीं है कि मैं तुम्हें लेटर इस लिख सकूँ थोड़े से पैसो की मुझे जरूरत है मुझे पता है कि तुम्हारे फाइनाशल सिजुएशन बहुत ही खराब हो सकती है और फिर भी उसे हेल्प अप चाहिए होती है अपने बेटी का फोटो हो मंगवाती है यौंग फिर यौन को जो सब चीजे चाहिए होती है यह सब इखटा करता है एक्सप्रेस शिपिंग के ओफिस में वह जाता है वहागे जो लेडी होती है वह से कहती है यह शिप करने में 20 टेस लग जाएंगे यह बहुत ही जादा टाइम है तो यह उसे सजेस्ट करती है कि अगर तुम कोरियन एमबसी से यह शिप करोगे तो यह बहुत ही फास चला जाएगा अब नेक सीन में हम दिखता है यह जो गैंग्स्टर था उसे तैवान का है यह पता चल चुका है जोंग को भी कॉल आ जाता है और वो जहाँ होता है यहाँ चले जाते है तैवान को बहुत ही मारने लग जाते है तब पुलिस वह आती है पुलिस तैवान को ले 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 थी है और उसे पुछताच गरने लग जाती है जोंग भी बहुत होता है यूंग फिर Korean Embassy को call लगाता है उन्हें कहता है कि money transfer मुझे करना है अगर आपके through में करूंगा तो यह बहुत ही fast हो जाएगा यहाँ पर देयांग उसे कुछ अच्छे से answer नहीं करता वो कहता है कि क्या हमें यही काम है तुमारी wife एक felon है एक disgrace है इस country के लिए हम इसे जादा कुछ मदद नहीं कर सकते यूंग के hearing होने वाली है या नहीं इसके पहले उसका interview होता है कुछ नए evidence आकर होंगे तो उसकी defendant judge को बताती है यूंग यहाँ कुछे बोलने बाती है क्योंकि छे french भी नहीं आ दी और English भी उसे अच्छी नहीं आ दी अब इसकी जो hearing है और चार मैने के लिए पॉस्पन हो जाती है यह बाहर आकर अपने आटर ने से कहती है कि कितना डाइम लग सकता है अपनी तुटक भाशा में ही इससे सब कुछ बोल रही होती है कि तुम्हारे लिए important है अगर इसने सही से गवाई देती कि यौन को पता ही नहीं था कि उस बैग में क्या था तो यौन छुट सकती है यौन भी फिर उसे पैर से समझाता है जौन का लिटर यौन को मिलता है इसमें इसकी बीटी की फोटो थी है ये देखकर और रोन ले रचाती है जौन केहता है कि हम दोनों ठीक है हमारे बारे में तुम्हें कोई भी चिंदा करने की जरूरत नहीं है तुम सिर्फ अपना खयाल रखना जो सब हुआ है ये मेरा ही फॉल्ट है इसके लिए मैं बहुत ही गिल्टी महसुस करता हूँ हम गिव अप नहीं करने वाले हम होप रखेंगे कि तुम जल से जल यहां से भार आ जाओगी अब इंगे जो डॉटर है ये ज़रा बड़ी होने लग गई है तो यूंग अपने लेटर में लिखती है उसकी फोटो मुझे भेज़ दो अगर मैं उसके बड़े के लिए वापस नहीं आ सके तो उसे पार्क में लेकर जाना वो अपने बेटी को लिखती है ये बहुत सारी पढ़ाई करना और फादर को जादो तकलिफ मत देना अब यूंग जो है अब प्रिजर में अच्छे से घुल मिल चुकी है उसकी अब फ्रेंड भी बन चुकी है तो अब इसे जादा कुछ प्रॉलम नहीं आ रहा है यूंग को जज़ के सामने प्रॉलम आता है क्योंकि वहाँ टांसलेटर ही नहीं होता जो कोरियन में बात कर सके और क्या हो रहा है यह सब यूंग को समझा सके यह सब प्रॉलम वो लेटर में लिखती है जोंग फिर कोरियन अमबेसी को कॉल करता है वो कहता है कि टांसलेटर वहाँ क्यों नहीं है देवन केता है कि बहुत ही remote facility में है यहाँ पर हम किसी को पर नहीं भेश सकते हैं अगर भेशा जाए तो बहुत जादा खर्चा आजाएगा यह हम taxpayer के money से कैसे ले सकते हैं पहले हमारा budget इतना कम है और अगर तुमारे wife पर हमने खर्चा कर दिया तो लोग हमें क्या कहेंगे हम एक drug traffic करने वाली पर इतना जाता पैसा खर्च नहीं कर सकते यह घटिया answer देखकर और call cut कर देता है next scene में हमें दिखता है कि मुंदो की hearing चल रही होती है मुंदो जोता है अपने crime के लिए confess कर लेता है और यह भी बता देता है कि यून की इसमें कुछ भी गलती नहीं थी जौन कोटरूम में पुछता है कि अब क्या process होगी वहा का lawyer उसे कहता है कि जो भी transcript इस कोटरूम की है वो अब हम Korean embassy को send करेंगे यह French की embassy को translate करकर send करेंगे और इसके बाद यून का जो trial है वो start हो जाएगा वो जल से जल वहाँ से बाहर आ सकीगी यून के लिए translator मिलने ही पा रहा तो जौन अपने friend को लगा कर internet पर message भेजता है अगर कोई Korean फ्रांस में रह रहा होगा तो उसे ही message मिल सकता है यह जो अब transcript है जो Korean embassy को वाला होता है इस दिन उनके office में बहुत ज़्यादा strictly सब लोग काम कर रहे होते हैं इस office में जो मैस होती है यह देयून देखता है देयूंग सब को कहता है कि officer आएगा और हम अगर ऐसे दिखेंगे यह हमारी reputation के लिए अच्छा नहीं होगा यह सब उन्हें साफ करने के लिए बोलता है यह साफ करते करते जो translation था जोने भेजना था इसके file नीचे गिर जाती है यह अलग table पर चली जाती है और बहुत सारा time गुजर जाता है तो paper work खराब है जो इनने नहीं लगने वाला इसको आश्रेड करते हैं इसी shredding के files में वो चली गई होती है इस translation की papers को वो shred कर लेते हैं यह उनको judge के सामने फिर से hearing होती है जो Korean embassy है उसने paper work sending नहीं किया है तो फिर से चार मेने के लिए उसका trial पॉस्पन हो जाता है यह समझ में नहीं पाती यह हो क्या रहा है जोंग ने अपने बेटी को उसके end के हाँ छोड़ा होता है पर वो थोड़ा सा गिर जाती हो और हर्ड हो जाती है जोंग फिर अपने बेटी को लेकर चला जाता है जो अपने साथ ही अब उससे रखने वाला होता है जोंग के बेटी का बर्ड़े आ जाता है उसे पाक में ले जाता है इस दिन उसे ज़्यादा कोछ तकलिफ नहीं देती यून को जेल की गाड़ी में से ले जा रहा होता है तभी गाड़ी रूख जाती है जेल की एक गार्ड होती है जो इसे जबरदस्ती करकर इसे इंटिमेंट होना चाती है यून बहुत ही जिला थी है वहाँ से गाड़ी जा रही होती है तब ही ये लोग रूख जाते है और क्या आवाज आ रही है ये देखने लग जाते है यून बहुत ही डर गई होती है तो ये भागने लग जाते है ये भागते भागते सी के पास आ जाती है ये केरिबियन सी होत केरीवियन उन्हें देखना था, अब मैं दिखता है कि जॉंग और उसकी बेटी अच्छे से अपने रूटिन में घुल मिल चुके है, यून की बेटी को यूंग की अब जाद याद नहीं आती, यून भागने वाली थी इसलिए उसे काल कोठ्री में डाल दिया जाता है, अब ट्राय करता है कि कोई उसे नोटिस कर ले, पर ये कोई नोटिस नहीं कर पाता, जॉंग को जो इंटरनेट याफे वाला फ्रेंड होता है, ये सब वो इंटरनेट पर डाल देते हैं, इससे गोरियान एमबसीवर प्रेशर बढ़ जाता है, देयोंग और उसका जो बॉस होता है, इन पर भी प्रेशर आजाता है, इने फिर इंक्वाइरी करने के लिए फ्रांस जाना पड़ता है, ये यून से मिलने आते हैं, इससे सहारा देने के वज़ा, इससे कहते हैं कि तुम पॉजिट्व ठिंगिंग करो, तो बहुत सारे साल यहां रुकना पड़ सकता है, तो होता है, उसे हो मिलने जाती है, पर गार्ट्स उसे रोक लेते हैं, ये उन बहुत ही अकेला में जूस करती है, उनकी जो जेल में फ्रेंड थी, वो जेल के बाहर आती है, उसे दूर से आवाज देती है, उसे पुछती है, कि वो कैसी है, उसकी फ्रेंड भी उसे आवाज दे तुम दोनों यानि कि जॉंग और उसकी बेटी यह बहुत ही सफर कर रहे हैं यह में सहन नहीं कर सकती अपने आपका तुम खयाल रखना यह इस लेटर में लिखती है यानि कि इसके बाद वो सुसाइट करने का अटेम्ट करती है इसे होस्पिटर में ले जाया जाता है बहुत जादा तमाशा खड़ा कर लेता है इनसे पूछ रहाता है इनसे एटलिस बता दो यह यून केसी है जब यह बहार आता है तो एक रिपोर्टर उससे मिलता है वो कहता है यूंचे तुमारी वाइफ पर स्टोरी करनी है हम उसे मिलने के लिए फ्रांस जाने वाले है क् जौंग अपने बेटी की वीडियो उसे दिखाता है अब जौंग ने इससे मिल लिया है तो अब इससे फिर से गह जाना पड़ेगा इनने एक दूसरे को छोड़ने में बहुत यह तकलिफ होती है पर इनने अब जाना पड़ता है जो सब रिपोर्टर है और जौंग यह सब अब कोरियन अबशी आ जाते है उनसे सवाल पुछने लग जाते है उन्हें ट्रानस्लेटर के बारे में पूछते है जो बॉस होता है और के था हमारे जो वनी और इससे से इसमें बहुत व्यूक्त राइ किया था पर हमें फ्रांस में कोई भी नहीं मिला रिपोर्टर केते ह पर तुमने कुछ दकर ही नहीं ली थी यह उने बहुत ज़यादा blame करे होते हैं यह फिर इने papers के बारे में पुछते हैं कि तुमनेữa France को कुछ papers भेजने थे वोको कुछ तुमने क्यों नहीं भेजे हैं यह boss कहता है कि हमने तुम भेजे थे ये फिर रिसिप्ट ढूरने लग जाते है पर इने रिसिप्ट कहीं भी नहीं मिलती है जॉंग फिर देवंग पर चपक जाता है उसे मानने कोशिश करता है ये सिचुएशन ज़रा कंट्रोल करते है ये ने इन पेपर के बारे में जॉंग को पता है इसी वज़े से ये सब हुआ है तो अब ये जो Korea Members के बोश वकरा है है ही ये इन से मिलने के लिए आती है ये कहते हैं तुम्हारे ये वज़े से ये सब हो रहा है तुम एक क्रिमिनल हो और हम जैसे इमानदर ओफिसर्स को ये सब जहिलना पड़ रहा है तुम्हें क्या लगता है कि अगर तुम्हें ये वो पेपर मिल गए तो ज्यादा कुछ डिफरंस होगा ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला जो तुमारे होप है ये सब तुम छोड़ दो यूंग बहुत ही रोने लग जाती है ये जॉंग को कॉल करती है और कहती है कैसे मैं होप सोड़ सकती हूँ यही तो मेरे लिए लास चांस है जॉंग उसे कहता है कि अवी भी खतम नहीं हुआ है हम और भी लड़ने वाले है जो टीवी वाले होते हैं इन पर फ्रांस का गवर्मेंट प्रेशर लगाता है जो स्टोरी उन्हों नहीं की है ये रन नहीं करनी है इसके बाद फिर जॉंग अपने फ्रेंड के बास आता है वो इंटरनेट पर ये सब लीक कर देते है इसके बाद बहुत सारे लोग इन्हें सपोर्ट करने लग जाते है बहुत सारे शेर्स होते है बहुत कुछ हलचल मत जाती है इसके बाद सब पर प्रेशर आ जाता है जो डॉक्मेंट्स थे जो Quarian Embassy ने डॉक्यमेंट्स नहीं भेज़े थे अब फ्रांस के पास आ चुकी होते है यून को एक अच्छा सा लॉयर मिल जाता है इसकी hearing अब स्टार्ट हो जाती है इस hearing में यून को जो लॉयर होता है ये सब को समझाता है कि इसको पता ही नहीं था कि इसके पास ड्रग से इसकी गवाई हो जाने के बाद जज अब फैसला सुनाने वाला होता है जज यून से पूछता है कि क्या तुमें कुछ बोलना है यून खड़ी हो जाती है वो कहती है कि हा मैं गिल्टी हूँ थोड़े से पैसो के लिए मैंने काम किया था पर ये जो सब हो रहा है इसके सजा मेरी फैमिली भुगद रही है इससे घर जाना है ये वो जोचको कहती है मेरी बीटी चार साल की थी पर अब वो छे साल की हो चुकी है अपनी मदर के भिना उसे जीना पड़ रहा है मुझे फ्लीज घर जाने तो ये अपील वो जजस से करती है जस थोड़ी देर बाद फिर से वो आता है उसे एक साल की सजा देता है पर अल्रेडी यून ने दो साल जेल में स्पेंड की है तो अप उसे सजा नहीं होने वाली वो डारेक्ली अप घर जाने वाली होती है ये बहुत ही खुश हो जाती है ये फिर एरपोर्ट पर आती है जॉंग उससे मिलता है अपने बेटी से वो मिलती है उसकी बेटी उसे identify नहीं कर पाती है इसका जो चेहरा होता है यह भूल चुकी होती है यह डर रही होती है तो जॉंग उसे कहता है कि मदर के पास जाओ यूंग की बेटी उसे पुछती है कि क्या तुम मेरी ही मदर हो यह फिर उसे गले लगाती है इसके बाद फिर हमें इनका जो रूटीन था वो फिर से स्टार्ट हो चुका है यह हमें दिखता है यून अपने बेटी के बाल बना रही होती है जॉंग थोड़ी दिर बाद घर आता है इस सीजन में पहली बार आज स्नो किरने वाला होता है स्नो किरना स्टार्ट हो जाता है यह सब को भार बुलाता है एक कैमेरा वो लाता है एक फैमिली फोटो हो लेने वाले होते तो generics चोंक को फिर से कॉल आता है वह जाता है यह गूड़ निज है तुम्हारी वाइफ घर पर आने वाली है चौंग को इस पर घुसा आता है पर वो इस पर जादा ध्यान नहीं देता कैमेरा उन करता है और फैमिली फोटो में आ जाता है पर एक स्माइल करते हुए एक बड़ी आस की वो फोटो निकालते है इनकी फैमिली अब फिर से बन चुकी है यही मूवी खतम हो जाती है इसके बाद एनक्रेटर्स में हमें पता चलता है कि इन दोनों को और एक बेटी हुई थी एक हैपी लाइफ यह सब जी रहे है हमारे लाइफ में हमारी सिचुएशन कितनी में खराब हो पर फिर भी हमें गिव अप नहीं करना है इतने भी बुरे दिन हमें आ जाए पर फिर भी हम इसे एड़्जस कर सकते है इन बुरे दिनों से हम बाहर आ सकते है जो कुछ हमें चाहिए इसके लिए हमें कभी भी गिव अफ नहीं करना है इसी अच्छे से मैसेज के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन भी दबा दीजे हम इसे मिलेंगे एक नई मूवी के साथ तब तक के लिए थाइंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे